ये है वंदे भारत एक्स्प्रिस मेकिन इंडिया का शांदार उदाहर। पुधान मंत्री नरेंद्र मोदी के विजन से हुआ है इसका स्रिजन। जहां भी जाती है साथ में लाती है सौगातें और सम्रिध्धी की बहार। और आज पश्चिम बंगाल में तेश की साथमी वंदे भारत ट्रेन को लॉंच कर रहे हैं पुधान मंत्री नरेंद्र मोदी। गती, सुरक्षा और सेवा के धिये के साथ निर्मित वंदे भारत एक्स्प्रेस नए भारत के तेजी से बदलते रेलवे का नया चेहरा है। पश्चिम बंगाल का ये नया हमसफर यात्रियों को यात्रा का एक नया और अद्भुत अनुभव प्रदान करेगा। क्योंकि ये ट्रेन, GPS आधारित, ओडियो विज्वल यात्री सूचना सिस्टम, ओन बोर्ड वाइफाई, दिव्यांगों के लिए सुविधा जनक कोच और कवच सुरक्षा सिस्टम जैसी सुविधाओं से सुसजित है। हावडा से न्यू जलपाई गुडी तक के सफर को आधुनिक, आराम दायक, विश्वस तरिय सुविधाओं से लैस बनाएगी वंदे भारत एक्स्प्रेस। लगभग 11 घंटे के सफर को महज 7.5 घंटे में ही पूरा करेगी। गैंग टॉक दाजलिंग जाने वाले परेटकों की संख्या बढ़ाईगी, क्षेत्र में व्यवसाय और अर्थ व्यवस्था को मजबूती देगी। वंदे भारत के साथ पश्चिम बंगाल को कई बड़ी रेल परियोजनाओं की सौगात मिल रही है, जिन्हें रेकॉर्ड समय में पूरा किया गया है। भारत के शहरी परिवहन को सरल, सुलब और पर्यावरण के प्रती कम दुश्प्रभावी बनाने के लिए सरकार तीजी से शहरों में मेट्रो सुविधा का प्रसार कर रही है। कोल्काता वास्यों की सुविधा के लिए हो रहा है इसी प्रयास का विस्तार। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा कोलकाता के जोका से तारा तल्ला तक मेट्रो रेल सेवा का शुभारंब हो रहा है अब कोलकाता का दक्षुनी हिस्सा भी शहर के मुख्य बिजनस एरिया से जुड़ेगा साड़े छे किलोमीटर लंबे इस रूट में छे एलेवेटेट स्टेशन है डाइमंड हाबर का सफर जो सड़क से 30 से 40 मिनट में पूरा होता है अब मेट्रो से 15 मिनट में पूरा होगा और इसका फाइदा प्रते दिन सफर करने वाले 25 से 30 हजार लोगों को मिलेगा न्यू जलपाईगुडी स्टेशन री डिवेल्प्मेंट प्रोजेक्ट का भी आज शिला न्यास हो रहा है जून दो हजार पच्चिस तक ये स्टेशन विश्वस तरियस सुविथाओं से युक्त पूर्वोत्तर का पहला अंतरराष्ट्रिय ट्रेन टर्मिनल बनेगा इस हेरिटेज टर्मिनल को अगले 45 सालों तक रेल ट्राफिक सुगम बनाने के विजन के साथ डिजाइन किया गया है ट्राफिक मैनेज्मेंट, बोडियम पारकिंग, आगमन और प्रस्थान के लिए अलग द्वार, दिव्यांगों के लिए अलग सुविथाओं के साथ सीसी टीबी से लैस इस स्टेशन को ग्रीन बिल्डिंग बनाने के लिए सोलर एनरजी, जल सनरक्षन, वर्षा जल संचय की विवस्था होगी साथ ही आज पश्चिम बंगाल को मिल रही है कई और सौगातें 25.83 किलोमेटर लंबी 25 शक्तिगर थर्ड लाइन जिससे हावडा और बर्धमान के मत्थे पढ़ेगी यात्रियों की संख्या मिलेगा छोटे व्यापारियों और क्शेत्रिय लोगों को लाब 25.41 किलोमेटर लंबी तानकुनी चंदनपुर फोथ लाइन जो बढ़ाएगी यात्रियों की सुविधा, छोटे व्यापारियों और श्रमिक वर्ग को होगा लाब निम्तिता न्यू फरक का डबल लाइन ट्रैक जिससे हावडा और गुवाहाथी के बीच सफर में लगेगा कम समय और अमबारी वालाकाता न्यू मैना गुडी गुमानी हाथ डबलिंग प्रोजेक्ट जिससे गूच बिहार और जल्पाई गुडी क्षेत्र के विकास के खोलेंगे द्वार यात्रा का समय खटेगा और क्षेत्रिय व्यापार बढ़ेगा प्रधान मंत्री नरेंदर बोदी के नेत्रित्म में आजादी के बाद पहली बाद भारतिय रेल की खुशमता को इतने बड़े स्थर पर इस्थिमाल किया जा रहा है अब भारतिय रेल देश के साथ साथ संस्कृती, पर्यतन तीर्था टन को भी एक सूत्र में पिरो रही है देश की प्रगती को मिलती रहे एक नई गती इसके लिए निरंतर प्रयासरत है भारतिय रेल